और हमें और ही। तुदे ही डिपिcess कस्थ एंप॓र्टन सिस्थम्पे इस ड्लांट्टिंग सीस्थम् लांट्रैक सीथिंग में हमाइरे साथ 2 तेरफ के Cool Parents नूपरिखने जीम्टरी कर दो PCC में मbert जीवनेुलियस से आता है जिसको हम वेस्टीबुलो स्पाइनल ट्रेक कहते हैं जबके इसेंडिंग या सेंसरी पाथवेज में कोई हमारे साथ कार्टिकल होते हैं तो कार्टिक्स को दो सिस्टम में ली जाते हैं एक इंटीरियो रेटर्म या स्पाइनल तेलेटरेक और दूसरा है डॉसल कॉल्म में इसकल सिस्टम पाथवे ठीक है इसके अलावा हमारे साथ दो और भी इंपॉर्टन पाथवे हैं जो सबकॉर्टिकल एरिया को जाती है तो इसमें हमारे साथ हैं इंटीरियर स्पाइनो सेरिबिलर पाथवे और दूसरा है पॉस्टीरियर स्पाइनो सेरिबिलर पाथवे So now let's discuss this whole chapter in detail अच्छा अभी हम डिसकस करेंगे The Sensory Pathway in Nutshell Sensory Pathway में हमारे साथ त्री Neurons involved होते हैं एक होता है First Order Neuron दूसरा होता है Second Order Neuron और तीसरा होता है Third Order Neuron First Order Neuron याद रखे कि ये हमेशा Darcel Root Game Lion के साथ इन डिलेशन होता है वो आके मैं आपको समझा दूँगा Second Order Neuron ये Generalization अभी से याद रखे कि जितने भी Sensory सिस्टम है चाहे वो टॉर्सल कॉलम मीडिल लिमनिसकल पात्वे हो या इंटियो लेटल सिस्टम हो या कोई Sensory Nerve हो वो हमेशा उसका Second Order Neuron Dekasate करेगा Dekasate का मतलब यह है कि अगर ये Right Side का Neuron है तो ये Left Side पे जाएगा और अगर Left Side का Neuron है तो ये Right Side पे शिफ्ट होगा और Third Order Neuron हमेशा तेलमस में होगा So, Third or THIRD Third in तेलमस ठीके, T for Third, T for तेलमस Let's discuss the First Order Neuron अच्छा ये इस Neuron को आप देके, ये First Order Neuron है ये Other से यूनीक इसलिए है कि इसकी Cell Body जो है यहां पे है, संटर में है तो इसका एक Process यहां रिसेप्टर की तरफ जाता है जिसको हम Feribral Process कहते हैं और एक Process इसका जाता है Spinal Cod की तरफ जिसको हम Central Process कहते हैं ठीक है? और ये सारे जो Fibers हैं हमने पिछले डिसकेशन में कहा था कि ये तरू Posterior Root जाते हैं क्योंकि Posterior Root Sensory होता है और Posterior Root को हम Dorsal Root भी कहते हैं इसलिए इस गेंग्लियान को हम Dorsal Root गेंग्लियान कहते हैं अच्छा आप भी फिगर में देखें जए second fiber हमने कहा था.. तक ये हमेशा dekaset करेगा तो देको second fiber दूसरी तरफ को dekaset कि आूपर गया हुआ है और 3rd के बारे में हमने कहां था कहें हमेशा Thelemus में होगा तर्ड तेलमस Thelemus T,bels 3rd… Cette. cord on the ち for the meus तो स्पाइन और तेलेमिक का काम क्या है इसको याद करने के लिए आप यह याद रखो कि स्पाइन तो स्पाइन जो कांटा है वो जो किसी को चुपता है तो उनको पेन होता है और इसका जो तेलेमिक काटी है देर जिस फौर टेमप्रेचर याद रखके तो स्पाइन और तेल ये तो बड़ा सा डिस्टेंस कवर करके निर्टी का सेट कर जाता है और फिर उपर चले जाके तेलमस में स्टॉप हो जाता है तेलमस से तर्ड और नियूरॉन स्टार्ट हो जाता है और तुरू पोस्टीर लिम्ब आप टर्णर के अपसूल इंडब होता है कोटिक्स में और याद रखें कि जो ट्रेक ऊपर जाता है तो उसमें लिक्स से जो फाइबर आते हैं वो लेटरल होते हैं सो एलफ और लेटल एंड एलफ लिग नाव पिर इन अधर इंपॉर्टन पॉइंट देट वोट इस डर्स लेटल ट्रेक अप लेजार अच्छा इस रेक के बारे में यह याद रखें कि जो हमारा फॉस्ट अडियू रांता जिसका एक फिरिपरिल प्रॉसेस था पिर टॉर्स संटल ब्रॉसेज इसको हम सीलिक देंगे इसकों भी यह संटल फ्रॉसेज जो है यह Fresnel kafeld में जब इंब avail जैता है तो वहाँ पर यह कोड़ीं चोटे ऐसे इसनिंडेग और प्रिसेंडर्बर अब हिश्च ए तीस करिके ऑऄ फॉन एस से जब मिल जाते हैं तो इससे एक ट्रेक बनता है और इस ट्रेक को कंबाइन ली डर्सलेटल ट्रेक आप लेशार करें है लेट्स डिसकस डर्सल कॉलूम मीडियल लिमनिस्कल पात्वे अच्छा यह पात्वे याद रख को कि यह हलके हलके सेशन लेके जाता है जैसे वाइबरेशन प्रेस्प्शन पुजीशन जेंज सलाइट टॉच और यह याद रखके के क्रूग टॉच जो है वह इंटियूरल पात्वे की मोडलिटी है ठीक है तो क्या होता है कि वही फॉस्ट आडर नियूरॉन आ जाता है जिसका प्र प्र सिख होता है और फिर यह सो सपोज यहां पर यह बंदे कॉट है वी कार्ड में इंटर होके इप security आन दह सेंग साइड ऊपर जाता है जाता है ँर्थ कि यह patreon मेड़ॉला प сможंद मेड़ुला व लंगेटा में नूकलिस क्यूनियटिस और नूक्लिस ग्रिसेलिस पे खित्म हो जाता है है ठीक है तो इस ग्रिसेलिस और क्यूनियीटिस से पर नए f papers निकलते हैं और वो प्रिटी का सेट करते हैं ठीक है यह बात याद रखने की है कि जो स्पाइनो तलेमिक पाथवेता उसकी टीकसेशन यहां पर होती थी स्पाइनल कॉड में जबके की डीकसेशन जो है वो होती है उपर मेडूला और ब्लांगाटा में और उसको यहां पर जो टीकसेशन के बाद फाइबर बनती है उसको हम इंटर्नल और करेट फाइबर कहते हैं एंड फार नो ऑब्विस रिजन वंस एगें इस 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 दे वरी प्रिट क्वेश्टिन आप ए जो तोरिक्स और गडॉमिन में जितने भी विस रहे उनके सेंसेशन तुरू स्पाइनल कॉर्ट ऊपर लेके जाती है तो वंस अगें इसका फस्ट ऑर्डर न्यूरान पस्ट अर्डर न्यूरान पोस्टीर रूट डॉर्सल रूट गेंगलियान के तुरू पोस्टीर पूट आफ और स्पैनल कोड ले इंटर हो जाता है फिर उन्स अगें सेंलार फेशन में सेकन ऑर्डर न्यॉरान के साथ मिल जाता है second order neuron in the same very fashion अगर right side से निकला है तो left side की तरफ डीकसेट करेगा और अगर left से निकला है तो right side की तरफ डीकसेट करेगा और तेलमस में end up होगा और तेलमस में third order neuron start हो जाएगा specifically in the ventral posterior lateral nucleus of thalamus और फिर उपर जाएगा through posterior limb of internal capsule to the cerebral cortex तो वो उपर चाके खत्म होती थी cerebral cortex पे अब यह हम दो important pathways पढ़ेंगे एक है interior spinal cerebellar path और दूसरा है posterior spinal cerebellar path और यह pathways जो है instead of cerebral cortex it will end up in cerebellum that is why these are cerebellar track so now first discuss interior interior में यहां पर मैं एक गरीब सा मसल बना देता हूं और यह उसका गॉल्जी टेंडन और गन है ठीक है यह वाला अच्छा इससे आएगा फिर प्रॉस्ट और न्यूरान फिर इसका होगा डॉल्स प्रॉट के इंग्रियान फिर होगा इसका central process और हमें पता है कि central process to posterior root जो कि sensory है उससे आएगा spinal cord में अच्छा यहां पर यह बात याद रखने की है कि बाकी सिस्टम जो हमने पड़े उसमें तीन न्यूरान इनवाल होते थे इसमें सिर्फ दो न्यूरान इनवाल होंगे तो यह second neuron यहां से start हो जाएगा ठीके और as usual यह second neuron है तो second neuron decassate करेगा तो the other side और फिर other side पर उपर जाएगा लेकिन याद रख़े कि cerebellum के nuance में ये मसला है कि ये कहीं पर भी जाए ये वापस अपनी मतलब original site पर आएंगे तो ये वापस decasate करेगा at the level up superior preduncle या superior cerebellar preduncle ठीक है और वापस आ जाएगा cerebellum में ये मैं गरीब सा cerebellum बना देता हूँ ठीक है तो hope कि आप लोगों को अभी anterior spinal telemetric में कोई confusion नहीं है कि ये golgi tendon organ या stretch receptor से शुरू हुआ भी कि इसका first order neuron यहां पे खतम हो गया posterior root spinal cord में आगा और यहां पे खतम हो गया second जो शुरू हुआ तो उसने पहले decasation की फिर उपर गया लेकिन पिर वापस की और तुरू स्पीजर सेरेविलर प्रीडंकल वापस आगया सेरेविलम में नव आई विल चैंज दे कालर और posterior spinal cerebellar ट्रेक भी इसके साथ साथ बना देते हैं अच्छा पोस्टीर भी वही टू नियूरान से बना होता है बस नियूरान ऐसे आ जाता है ठीक है यह अच्छा जब सेकंड नियूरान यहां से निकलेगा तो सेकंड नियूरान क्या करेगा सेकंड नियूरान इसका डिकसेशन कोई नहीं करता बस सिंपल यहां से उपर चला जाता है ठीक है और क्योंकि सुपीरियर तो आलेडी अंटीर ने एकुफाई किया हुआ है तो तुरू इनफीरियर से बिर्डंकर से बिलम में चला जाता है इसलिए जब भी कोई से बिलम का डिमेज होता है तो उसकी मेनिफेस्टेशन जो है वह एपसीलेटरली आई अन्दा सेम साइट क्योंक बना देंगे एक गॉल्डी टेंडन और अर्गन बना देंगे ठीक है ना और लिट सपोस हम बना रहे हैं पॉस्टीर स्पाइनो से बिलर ट्रेक तो क्या होगा कि यहां से एक प्रिपर प्रॉसेज फिर डॉर्सल रूट गिंग दिया प्र संट्रल प्रॉसेज अच्छा बना देंगे लिए तो वह सॉली सेल बॉडिज मिलाके एक न्यूडियस बना थी क्योंकि एक रेकलेक्शन अपसल बॉडिज इंसाइड दे सीनेस इस नुडियस और इस नुडियस को हम क्लाउक नुडियस कहते हैं अगर्ट इसको हमने पढ़ ली जसमें नूराउन उपर की तरह जाता था अब है रिसेंट इंग पातव जिसमें को टेक्स से नूराउन होके नीच आएगा तो इसमें तीन की जगा दो नूराउन जूज होते हैं ठीक है एक को हम जो अपर मोटर नूरान और यूसरे को हम ल अब उजट साइड को डीकसेट करता है ठीक है और फिर नीचे आता है नीचे आके ये spinal cord में interior horn पे खतम हो जाता है और फिर interior horn से second neuron निकलता है जिसको हम कहते है lower motor neuron और इसको upper motor neuron और इसका सबसे बेस्ट एक्जमपल है कार्टीको स्पाइनल ट्रेक जिसमें कार्टेक्स से neuron start हो जाता है फिर मेडुला में डीकसेट हो जाता है interior horn पे खतब हो जाता है और फिर interior horn से second neuron निकलता है जिसको lower motor neuron कहते हैं जो अपने argon for example skeletal muscle को supply करता है नो लेट्स दिसकास थ्री इंपोर्टेंट डिसेंडिंग पात्वेज एक कॉर्टिक्स से आता है और दो सबकॉर्टिकल एरिया से आते हैं कार्टिक्स जो आता है वो कार्टिको स्पाइनल ट्रेक है वंस अगेन हमने कहा कि यह लेट्स सपोस कार्टिक्स है तो इससे एक फाइबर शुरू हो जाता है जिसको हम अपर motor neuron कहते हैं यह मेडुला में डीकसेट हो जाता है फिर नीचे पहुंच आता है spinal cut के interior horn पे interior horn से हमारे साथ second neuron निकलता है जो के lower motor neuron को होता है और जो effector organ for example skeletal muscle पे पहुंच जाता है ठीक है अच्छा याद रखे के 90% of the fibers जो है वो यहाँ पे डीकसेट करती है जबके 10% यहाँ पे आके पिर यहाँ डीकसेट करती है नीचे at the level of spinal cut अच्छा rubro spinal track में यह बात याद रखें कि यह वह अच्छा जो कार्टीको spinal track के इसका काम है highly skilled volational movement of limbs जो होते हैं वो करना जो rubro spinal यह facilitate flexor muscle मतलब हम जब बेटते हैं तो हम rubro spiral track की वज़ा से बेटते हैं इसमें भी जो red nucleus है उससे fiber निकलता है डीकसेट हो जाता है interior horn पे खतम हो जाता है interior horn से आगे second यह lower motor neuron निकलता है अच्छा विस्टिबुलर ट्रेक जो है यह little different इस होजा से हैं कि इसमें कोई decusation नहीं हो थी for example right side pair track शुरू हो गया vestibule nuclei से तो यह right side पे ही खतम होगा यह decusation नहीं करेगा with this we conclude this topic thank you so much